अब साल से कम उम्र के बच्चों के ये बनेगा ब्लू आधार कार्ड ये है प्रक्रिया विशिष्ट पहचान पत्र प्राधिकरण ने ब्लू आधार कार्ड जारी करने की जानकारी दी है इस आधार कार्ड का नाम होगा, बाल आधार कार्ड और इसका रंड ब्लू होगा यह आधार कार्ड पांच साल से कम उम्र के बच्चों के लिए जारी किया जाएगा इस से पहले सभी के लिए एक ही तरह के आधार कार्ड जारी किये जाते थे आधार कार्ड के ओफिशिल थ्विटर हैंडल पर इस बात की जानकारी दी गई है कि पांच साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बाल आधार कार्ड लाया जा रहा है पांच साल से कम उम्र के बच्चों के लिए ये आधार कार्ड बिना किसी बायोमेट्रिक डिटेल्स के बन जाएगा बच्चे के जन्म प्रमानपत्र और माता पिता में से किसी भी एक के आधार कार्ड के नंबर के जरिये बाल आधार बनवाया जा सकता है लेकिन जैसे ही बच्चा 5 साल की उम्र पार कर लेगा उसके बाद उसका वेरिफिकेशन करवाना होगा इसके अलावा जब बच्चा 15 साल का हो जाएगा उसके बाद एक बार फिर उन्हें अपना आधार अपडेट करवाना होगा बच्चों के लिए Biometric Update निशुल्ख होगा कैसे बनेगा बालाधार 1. सबसे पहले तो नामानकन केंदर जाकर फॉर्म भरें 2. बच्चे का जन्म प्रमान पत्र और किसी भी एक पैरंट का आधार नमब दें 3. एक मुबाइल नमब भी आपको देना पड़ेगा 4. आवेदत की उम्र 5 साल से कम है इसलिए उसके Biometric की जरूरत नहीं होगी केवल फोटो की आवश्यक्ता होगी जब वह बच्चा 5 साल के ज़्यादा का हो जाएगा तब उसका Biometric होगा 5. बच्चे का एक फोटो क्लिक किया जाएगा 6. बच्चे का आधार उसके माता पिता के UID आधार कार्ड नंबर से लिंग किया जाएगा 7. कन्फर्मेशन के बाद स्वीकृती परची मिलेगी इस तरह से आप अपने 5 साल से कम उम्र के बच्चों का आधार कार्ड बनवा सकते हैं